बाद बाद में हसते और हसाते जैच हन्यारा से आए देखते हैं एक मुलाकात रास्ता ऐसा तेह हो गया है कि परबत को भी मुझसे भेह हो गया है मुश्किलों ने बहुत रहा रुकी पर मन्जिल का सफर तेह हो गया है और जिन आखों में पैदा होते ही लिखा गया था परा जाए वही परा जाए आज किस किस कर जाए हूँ नमस्कार मैं आदिखान आपका वीरेंच स्टूडियो में स्वागत करता हूँ आज की जो सक्षियत जिन से हम बात करने वाले हैं जब मैंने उनके बारे में पढ़ा तो मुझे कुछ लाइन्स याद आई मन्जिले उन्हें मिलती है जिनके सपनों में जान होती है पंको से कुछ नहीं होता हौसलों से उडान होती है फिजिकली डिसेबिलिटी से उभर कर अपने आपको एक स्टार्डम की तरफ ले जाना वो नाम है जै चनियारा हम आज उनसे बात करते हैं जै आपका स्वागत है वेनम स्टूडियो में बहुत बात शुक्रिया और वेनम एम टिवी देखनेवाले सभी दर्शकों को जैचनियारा काफ प्यार पर्हारा नमसकार करियर की शुरुवात, जैसे हम केते हैं एक स्टार्ट आप होता है, जब करियर शुरू होता है, तो आपकी करियर की शुरुवात कैसे रह रहें as a stand up comedian, क्या ऐसा था, क्या कोई बैग्राउंड में या ऐसा family में कोई ता, जो stand up comedy करता था, आप direct first रहें family में नई सर मेरी जिन्दगी में तो ऐसा बिलकुल नहीं हुआ कि कोई मेरी फैमिली से स्टेंड अप कॉमेडी करता हूँ लेकिन मुझे बच्पन से शौक था है कि मैं जब छे साल का था तब मेरे दोनों पाउं का उपरेशन हुआ था अमदाबाद तो मैं मेरी मौसी के घर पे था तो आप जानते हैं कि हमारे गुजरात में मकर संक्रांती का तो बहुत ज्यादा क्रेस होता है और तब मेरे परिवार वाले महां पे आये हुए थे तो मैं प्लाश्टर में था दोनों पैर मेरे प्लाश्टर में थे और मुझे दर्द मैसूस हो कर दोब की तब मेरे परिवार में मुझे एक चुटकुलो की कैसेट का उस समाने में आपको याद होगा कि ऑड्यो कैसिट का जमाना ही त dwul टेप सलेरे टीड़ स्विभए . तो मुझे एक चुटकुलो की सट ilin कर डे परिवार वालों ने ना कर दी मैंने वह स्ञेट सुनी ब परिवार और सबको ऐसा लगा कि ये बच्चा इसमें जरूर कुछ टैलेंट है और ये इस लाइन में जा सकता है आगे तो मैंने इस करियर में अपना पहला कदम रखा ये बहुत अच्छी बात है और आपने एक और चीज़ कही कि आपने और आडियो टेप जो था वो सारा का सारा सुना दिया अपने फ्रेंज को मतलब इसका मतलब है आपके शार्प मेमरी बहुत शार्प है हमेशा से कहते हैं और कहते आएं बड़े बजर्ग के जब उपर वाला एक दर्वाजा बंद करता है तो हजार दर्वाजे खोल देता है तो जब एक डिसिबिलिटी देने के बाद में भगवान ने उन्हें एक ऐसी चीज़ दी शार्प मेमरी विटिनेस उनके अंदर तो व उपर वाले मालिक की एक दुआ हैं और मैं बहुत शार्प मेमरी है मेरी अगर आप मुझे दस साल बात भी मिलोगे तो मैं आपका नाम याद रखूंगा यह उपर वाले की एक इनायत है मुझे जब आप 6 साल के ते तब आपने पहला परफॉर्मेंस दिया था तो तब से ल और मेरे लिए बहुत बहुत अच्छा लगा और मैं मालिक का शुक्रिया दा करता हूं कि उसने मुझे यह चीज़ दी और मैं इतना मुझे प्यार मिला लोगों का इतनी महबत मिली तब से लेकर के आज तक कि मैं लबजों में उसको नहीं कर सकता बया मैं बहुत बहुत बह अब इतने सारी सीरेस बाते हो गई जिसके लिए जाने जाते हैं वह क्यों ना हमारे बरोडा के अमारी जो ओडियंस है कुछ कुछ हो जाए मैं बरोडा आया हूं तो यहां से नस्दिक्त अमदाबाद पड़ता है तो मैं अमदाबाद की कुछ बात करना जाओंगा यह तीनों चीजों कमकी सेंपल निकाले और वो इस तरह से निकला है कि जो आज में चालूगाडी में चढ़ जये उतर जाए नेकिन गाडी खड़ी रहे, उसके बाद पूरे अगे बढ़ादे में, एक सावाल, जो शायद आपसे कई बार लोगों ने पूछा होगा, यह पूरा जो जैच से जैच अनियारा का जो एक दौर था और उसके बीच में आपको कई सारे लोग ऐसे मिले होंगे जिन्होंने शायद आपके साथ डिफरेंशेट किया हो या मतलब एस इन एक नॉर्मल इनसान और एक फिजिकली डिसेबिलिटी होना तो कई सारे लोगों ने ऐसा किया होगा तो वो फेस कैसा रहा हो जी मेरे साथ यह हुआ था कि जब मेरे साथ यह चीज प्रॉब्लम हुई तो जब कुछ लोग मिलते हैं तो वो अच्छी नजर से नहीं देखते हैं वो एक सिंपती से देखते हैं कि रहे इस बेचारे को ये प्रॉब्लिम है ये वो है लेकिन मैंने कभी हिमत नहीं हार जब मेरे परिवार में से कोई उदास हो जाता था तो मैं कहता था कि ममी पापा चिंता मत करो आज लोग ये कह रहे हैं लेकिन कल तुमारे बेटे को लोग अलग नाम से जानेंगे अलग इस जगा पर हैं जहां शायद कोई और नॉर्मल इनसान भी नहीं पहुच सकता था इतने अच्छे स्टैन अप कॉमेडियन है आज आप और उपर आपको और तरक्की दे नेक्स्ट क्वेशन मेरा ये है कि एक शो आपने किया शेकर सुमन और जी सिद्दू जी के साथ में ए मेरा जिन्दगी का सबसे खुबशुरत दौर था वो आर्टिस्ट वो कलाकार वो मेरे दोस्त जिन्हें मैं आज भी बूल नहीं सकता और जब हम साथ में काम करते थे तब हमने इतनी मस्ती किये कि हम मॉल में गूमने जाते थे कहीं लोग तो मेरे साथ रात को मुझे चिपक असली जय चनियरा बने मैं यह कहूंगा ऐसा को इंसिदेंट या इसा कोई प्रैंक किया हो या ऐसा कुछ चीज हुई वो सेट पे उस दौरान एस सेट पे बार यह हुआ था कि मुझे बहुत रात हो गई थी देर बहुत हो गई थी शूट में और मैं कि मुझे जादे देर लोग मुझे बैठ कर ते लोग मुझे वहाँ पर क्यूंकि मैं सब कलाकारों के मामले में सबसे चोटा अर्टिस्ट मैं था इस समय में तो लोग मुझे इतना प्यार करते था एक बार तो उनके डायरेक्टर में देख लिया कि जय कप से बैठ आ है और शूटिंग में इतना टाइम लग रहा है तो उन्होंने मेरे लिए स्पेस्चियल ही सोफा मंगा है कि आराम कर तू सोजा जब तेरा टाइम आएगा तब उठाएंगे तुझे अमनों शुटिंग के दोरा नहीं हुआ जी बिल्कुल हुआ को स्टार्स थे साथ में काम कर रहे थे उनके साथ कैसा एक तालमेल था उससा है वह तो बड़े बड़े लोग हैं पहले से स्टेबल थे और आप बिल्कुल ने बड़े बड़े लोग बड़े लोग हैं लेकिन एक इमेज ऐसी बन गई थी हमारी एक स्टार्डम ऐसा बन गया था कि जब वो स्टेच पर चड़ते थे तो मेरी मा के पै हो जाए वो अगर अपनी इंसानियत ना छोड़े तो वो बड़ा कलाकार बनता है तो बरोड़ा आप घुमे होंगे जी बिल्कुल आए हां बिलकुल आए बरोड़ा आपको कैसा लगता है बरोड़ा बहुत ही अच्छा लगता है मुझे लेकिन यहां के ओट वाले से मुझ बड़ा खुश हो गए मैं उसको खड़ा रखा ओटो वाले को मैंने गा वा दन्याय तुझे यार दन्याय तरे ओटो को तुने मा का अश्रीवाद लिखा बुला लिखना ही पड़ेगा ना मा का सुना बेचकर ओटो लिए अचा तीग आगे बढ़ाते है हमारा शो और की उपर वाले की फैंस की इतनी दुआ रहे हैं तो मैं इसी तरह लोगों को हसाता रहूं और मेरी एक फील्ड है और मैंने दूसरा काम भी अभी शुरू किया है लाफ्टर के साथ मैं मालिक की महरमानी से सिंगिंग बहुत अच्छी कर लेता हुँ च्बान अल्ला तो आप स शुसकिया उसको उसका कोई रूप नहीं वह निराकार है लेकिन एक इश्वर रुपी आवास एक इश्वर रुपी फणकार और एक बहुत स्था इंसान मैंने देखा है इश्वर की आवास जिससे मैं कहता हूं रफी साहब तो मैं उनका बखॉत बड़ा फ मारत से зал की उमर कि मुझे रफी साप के अलबा कोई सिंगर नहीं पसंद और मैं उन्हीं के गाने सुनता तो जै आपने अगर ये बात छेड़ी दिये सिंगिंग के आप रफी साप के इतने बड़े फैन हैं तो क्यों ना कुछ आप हमारे ओर्डिन्स के लिए सुनाएं जी जी बिल्कुल फिल लाइन एक गाना तो मैं वह बहुत पसंद था तो जै आपने अगर ये बात छेड़ी दिये सिंगिंग के आप रफी साप के इतने बड़े फैन हैं तो क्यों ना कुछ आप हमारे ओर्डिन्स के लिए सुनाएं जी जी बिल्कुल मैं दो लाइन एक गैर फिल्मी गाना था र मेरे स्वर में प्यार किसी का गाता है प्यार किसी का गाता है याद किसी की जब आतिक नया गीत बन जाता है प्यार किसी का गाता है मेरे पास नहीं कुछ अपना जो है सभी पराया है मेरा तनमन मेरा जीवन किसी और की चाया है मैं तो हूँ एक तार छेड़ कर कोई मुझे बजाता है प्यार किसी का गाता है कि ब्लेस सीजिसली में कहना चावा कि इतनी सारी आपके अंदर अबिलीटीज एए एक और ब्रेक लेते हैं कष़ कर आपसे एक और जोग सुनते हैं और कुछ इसी गटना सुन्ते हैं जो वारे बरोडा के जनता के लिए आप सुनाने चाहेंगे टीवी पे जब आप देखो अभी टीवी का क्रेश है अभी 21 जुन को यूगा दिवस गया कल आप आप सुबह टीवी खोल लो पांच बजे तो पक्चेस में से बीस चनल तो ये बाबा लोग रोक के बैठी आप देखि एक रामदेव जी महरा जाते हैं सुबह सुबह आप उनको टीवी खोल लो सुबह सुबह तो है कमाल बाती कमाल बाती तो हम तो नहीं कर सकते जैसा वो करते हैं अगर सास बास अटक गई तो क्या है अभी मैं ट्रेन में बरोडा आ रहा था तो देखा मैंने दो लड़किया नाखुन गिस रही थी हुए उनका यह क्या करते हैं फिल्यों नाखुन गिस यह तो बाल बहुत अच्छे उगते तो पासमें एक बेहन जी बेटी थी उन्हें मूंपे रुमाल रखा थे मैंनका बेहन जी सब गिस रहे हैं तो आप क्यों नहीं पूले क्या बताओं बेटा छे महीने तक मैंने गिशा था देखों मुझे निकलाई तो मैं एक मेरी फ्योरिट सक्षिय थे राजनीती में जिने लालु जी के नाम से जाने था तो मैं उनकी बात जो मैंने लाफ्टर चलंज में भी की थी जिन से लोगों ने मुझे जैज अनियारा बनाया तो मैं वह बात करना चाहूंगा अभी अभी दालु प्रसाथ यान्द cheating अने तुम मुझे थाइज सब्सक्राइश को कामा म कें मुझे ऀंग्योस्तान का पी ek अचा मुझे आर्षा बोले मुझेओ और को ये टेंशन नहीं है कि याफ याप यहन नहीं बात कर रहे हैं हैं मुझे पूमेह इ आप इंग्लिश शिखा देना हूँ तो बड़ाक्सर बड़ा कोबा मासर टेंशन में नहीं थे उन्होंने हाँ बुला हूँ छे महीने तक सिखाया छे महीने के बाद मोधी साफ को ऐसा लगा के लाओ में फोन तो करू बड़ाक्सर को अमेरिका फोन किया इंग्लीश में साथ बड़ा उन्हाया के लिए कुछ ऐसा मेसिज है या कुछ आप कहना चाहेंगे बड़ा शेहर को बड़ा शेहर में आप हैं तो ऐसी को बूड़ा सम्टरा ने मुझे बहुत चाहास। तो मैं उनको एक ही शेहर कहना चाहांगा रास्ता ऐसा ते हो गया है कि परबत को भी मुझसे भै हो गया है मुश्किलों ने बहुत रह रोकी पर मन्जिल का सफर ते हो गया है और जन आथों में पैदा होते ही लिखा गया था परा जै वही परा जै आज किस गिस कर जै हो गया वाग्या बात कही है इनी लाइन्स के साथ मैं आपको छोड़े चला जाता हूँ यह मनजिले उन्हें मिलती हैं जिनके सपनों में जान होती है पंकों से कुछ नहीं होता होस्टों से उड़ान होती है नमस्कार